हेलो गाइस, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ अंडे का ओ, ओ सॉरी bina अंडे का ऑमलेट। अभी आप बोलोगे कि क्या फेंक रहे हो, बिना अंडे का कौन सा ऑमलेट होता है? तो जी हाँ गाइस, आज मैं बिना अंडे का ऑमलेट लेके आई हूँ और मेरे फ्रेंड्स ने जब इसे खाया ना, क्योंकि मैं तो ऑमलेट खाती नहीं हूँ अंडे वाला, तो वो बोल रहे थे कि 75 टू 80% टेस्ट में ये अंडे का ऑमलेट जैसा ही है। और बिलीव मी गाइस, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एंड ऑसम है।
तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो बिना अंडे का ऑमलेट बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक कप बेसन। सारा मेजरमेंट आपने एक ही कटोरी से या इस तरह से जो कप आते हैं ना, उस तरीके से आपने करना है। मेरे पास ये बेसन सिर्फ इतना ही था, तो एक कप से थोड़ा सा मैंने बेसन लिया है। अगर आपके पास बहुत सारा है तो आप एक कप भर के ले लीजिएगा। और उसी कप का एक तिहाई हिस्सा हम यहाँ पे मैदा लेंगे। अब मेरे पास बेसन थोड़ा सा कम था तो इसी कप का मैंने एक तिहाई कप है, यानी कि जो तीसरा हिस्सा है वो भी मैंने थोड़ा सा कम ही ले लेना है, ले लिया है। और साथ ही मैंने यहाँ पे थोड़ी सी वेजिटेबल के लिए डाल दिया है ऑनियन, यानी बारीक चॉप करके हम इसे डालना है। और साथ ही यहाँ पे हरी मिर्च डाल देंगे, जितना तीखा आप खाना पसंद करते हैं ना उसी अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। और साथ ही हरा धनिया आप डाल सकते हैं, जो भी वेजिटेबल आपको खाना पसंद है ना वो वेजिटेबल इसके अंदर आप डाल सकते हैं। लेकिन मैं बिल्कुल सिंपल वाला ऑमलेट ही बना रही हूँ। अब इसमें आता है मेन इंग्रेडिएंट। इसमें मैं डाल रही हूँ एक टीस्पून भर के बेकिंग पाउडर। तो ये टीस्पून है गाइस, ये इस तरह से आती है ना, ये टेबल स्पून है बड़ी वाली, और मैं यहाँ पे डाल रही हूँ टीस्पून। तो ध्यान रखिएगा टीस्पून आपने डालनी है, टेबल स्पून नहीं डालनी है। तो छोटी चम्मच ही हमने डालनी है, या फिर ये कह लीजिएगा कि आपने बिल्कुल ये खाने वाली जो चम्मच होती है ना, अभी मैं जैसे मिक्स कर रही हूँ, ये वाली चम्मच बिल्कुल थोड़ी सी, यानी कि चौथा हिस्सा आपने बेकिंग सोडा का इसमें डालना है। अब सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे, लेकिन मिक्स करने से पहले एक चीज़ मैं इसके अंदर भूल चुकी हूँ, वो है नमक। तो आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा नमक डालना, लेकिन मैंने बाद में इसमें डाल दिया था जो कि वीडियो में शूट नहीं हो पाया। अब बारी आती है पानी डालने की, पानी कितना डालना है। अब जितना मैंने बेसन लिया था जिस कप से, वो कप भर के उतना ही हमने पानी डालना है। लेकिन पानी डालने के बाद इस तरह की कंसिस्टेंसी हमारी आ रही है तो थोड़ा सा पानी और मैंने एक्स्ट्रा ले लिया है। यानी कि अगर आपका एक कप बेसन है ना, तो उससे थोड़ा सा और एक्स्ट्रा हमने पानी इसमें डालना है। यानी कि इस तरह की कंसिस्टेंसी हमारी बैटर की होनी चाहिए, यानी कि बिल्कुल इस तरह से पतला पतला हमारा बैटर होना चाहिए, इससे गाढ़ा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तभी जाके जो हमारा ऑमलेट बनेगा ना, बिल्कुल सॉफ्ट और ऑमलेट जैसा ही बनेगा, जो रियल हमारा अंडे का ऑमलेट होता है ना वैसा ही।
और अब मैंने यहाँ पे तवा चढ़ा दिया है। नीचे से थोड़ा सा ना घी से हम ग्रीस कर लेंगे, आप ऑयल भी लगा सकते हैं, बट ये ऑमलेट जो हम बनाएंगे ना घी में बहुत ही अच्छा बनेगा। और इस तरह से तरीके से हमने कोई बड़ी वाली चम्मच लेनी है और इस तरीके से पहले हमने हिलाना है बैटर को बिल्कुल नीचे तक और इसके ऊपर हमने डाल देना है जब तवा हमारा मीडियम हॉट हो जाए। बिल्कुल ठंडे तवे पे भी नहीं डालना और बिल्कुल गर्म पे भी नहीं, मीडियम हॉट पे हमने डालना है और गैस का फ्लेम कर देना है यहाँ पे लो। लो फ्लेम पे हम इसे पकने देंगे। ये देखिए ऊपर की लेयर जब बिल्कुल ड्राई हो जाए ना तब इसे हम पलट देंगे। ये देखिए और बिल्कुल ही सॉफ्ट बनेगा। अभी आप सोच रहे होंगे कि इसका कलर तो कच्चा कच्चा लग रहा है, तो वैसे तो ऑमलेट का कलर है वो कच्चा टाइप ही होता है, इसी तरीके से होता है और तभी जाके सॉफ्ट लगता है। लेकिन आप इसे पकाना चाहो तो पका सकते हैं, यानी कि गोल्डन कलर आने तक आप इसकी सिकाई कर सकते हैं। बट जो ऑमलेट होता है ना वो कुछ इसी तरीके से होता है और ये बिल्कुल अच्छे से पक चुका है क्योंकि हमने इसमें बेकिंग सोडा डाला था ना, तो बिल्कुल अंदर तक ये पक चुका है। और ये देखिए बहुत ही अच्छा टेक्सचर इसका आया है। अब जो लोग अंडा खाना पसंद नहीं करते ना और सोचते हैं कि ऑमलेट कैसा होता है, कैसा टेस्ट में होता है, उन लोगों के लिए तो ये बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है। आप अगर इसको ट्राई करेंगे ना तो बिल्कुल सेवेंटी फाइव टू एटी परसेंट आपको ऑमलेट जैसा ही लगेगा, बिल्कुल healthy ऑप्शन है। तो गाइस ये देखिए मैंने सारे के सारे ऑमलेट बनाकर तैयार कर लिए हैं और आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ही ट्राई कीजिएगा। और जो लोग अंडा खाते हैं वो तो ज़रूर ही कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये ऑमलेट जितना कितना परसेंट लगा। और आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर ही बताइएगा और पसंद आई तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा।